हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो आ चुकी हूँ मैं एक और नई अपडेट के साथ। भाई Sidharth Shukla के नाम से जितनी बटोरनी है पब्लिसिटी बटोर लो, यही सोच रख रहे हैं कुछ लोग, जिसमें रुबीना शामिल थी। अब उनके हस्बैंड भी कूद पड़े हैं। तो आप समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, Abhinav Shukla की। तो बताऊंगी पूरी खबर, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि sidnaaz से जुड़ी हुई सारी लेटेस्ट अपडेट और sidnaaz मोमेंट मेरे चैनल से आप तक पहुंचते रहते हैं। हाँ भाई, फिर से एक ट्वीट कर दिया है Abhinav Shukla ने Sidharth Shukla को टारगेट करते हुए। भाई Abhinav Shukla को क्या ज़रूरत है बीच में टांग अड़ाकर अपनी वाहवाही लूटने की। वो तो एक ग्रेट लेडी के हस्बैंड हैं, वो बन के रहें, ये बीच में क्यों कूदते हैं। पहले रुबीना आई, अब पीछे पीछे अभिनव भी आ गए, और यही करते थे वो BB 14 में भी, और अब यही हाल किया है उन्होंने ट्विटर पे भी। लेकिन फैंस ने भी गाइस जी भर के बैंड बजाई है इस इंसान की, और बजाना भी चाहिए। तो Sidharth Shukla ने एक टीचर और स्टूडेंट के को लेकर एक ट्वीट किया था कुछ समय पहले, उसी के लिए रिप्लाई करते हुए, अ, अभिनव ने भी एक ट्वीट किया है और Sidharth Shukla को टैग करते हुए वो लिखते हैं, Read an article of Sidharth Shukla asking a teacher to be lenient. Bhai, were you lenient as a senior in BB house? I am ready for a smart answer. मतलब अभिनव कह रहे हैं कि आप टीचर से लीनियंट यानी कि एक उदारता की बात कर रहे हो कि टीचर को होना चाहिए। क्या आप जब सी-, सीनियर बन के BB 14 में आए थे तो क्या आप लीनियंट थे? और मुझे एक अच्छा आंसर आपसे चाहिए। तो भाई Sidharth Shukla वैसे तो ऐसे लोगों को इग्नोर करते हैं, पहले भी, अ, इस, इस तरह का comment ये कर चुके हैं और सिद्धार्थ ने इग्नोर किया था, लेकिन इस बार सिद्धार्थ को जवाब देना ज़रूरी हो गया था, क्योंकि सिद्धार्थ भी जानते थे कि फैंस इस पर बहुत ज़्यादा, अ, अ, सि-, अ, अभिनव की बैंड बजा सकते हैं, इसलिए सिद्धार्थ ने भी जवाब दिया है, भाई कॉल करना सबसे पहले लीनियंटली तेरे को टीचर और सीनियर का डिफरेंस बताऊंगा, बाकी तू खुद समझदार है, खुद ही समझ जाएगा। तो देखो भाई कितना दिमाग है इसमें, सीनियर और टीचर को कंपेयर कर लिया। अब Sidharth Shukla तो भाई, अ, सीनियर बन के गए थे BB 14 में और इन्जॉय करने के मूड से गए थे। अगर इनको Sidharth Shukla का रियल रूप देखना है तो देखें BB 13 में किस तरह से वो टास्क करते थे और किस तरह से अपने गुस्से को हैंडल करके लोगों को हैंडल करते थे और समझाते थे। भाई ऐसे ही विनर थोड़ी ना बने BB 13 के Sidharth Shukla, बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं उनमें। भाई सिद्धार्थ का जवाब सुनकर तो अभिनव को समझ ही नहीं आ रहा होगा कि अब मैं क्या बोलूं और आगे क्या ट्वीट करूं। भाई ऐसे लोग हैं। अब ठीक है यार, ऐसे बहाने थोड़ी बहुत फुटेज तो मिल ही गई ना अभिनव को भी, यही तो वो चाहते थे। तो यार क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में और Sidharth Shukla के जवाब के बारे में मेरे साथ ज़रूर शेयर करना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, और यार आप सब मेरी फैमिली हो तो अपना ध्यान रखना और मुझे भी सपोर्ट करना। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि sidnaaz से जुड़ी हुई सारी लेटेस्ट अपडेट और sidnaaz मोमेंट मेरे चैनल से आप तक पहुंचते रहते हैं।